नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health tech पे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको 1AL Tablet के बारे में जानकारी देंगे। इस टैबलेट का क्या काम है, इसको कैसे यूज़ करना है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और साइड इफ़ेक्ट, मार्केट प्राइस, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, 1AL Tablet जो कि एफडीसी लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही मशहूर कंपनी है। और इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो छब्बीस रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और दस गोली का एक स्ट्रिप आता है। तो फ्रेंड्स, आगे जानेंगे इसके फ़ायदे के बारे में। इससे पहले बता दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं 1AL Tablet के फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसके कंटेंट की बात कर लें तो इसमें लिवोसिट्रिजिन होता है जो कि 5 mg में होता है प्रत्येक टैबलेट में। यह एक एंटी एलर्जिक और एंटी हिस्टामाइन टैबलेट है। इसका इस्तेमाल एलर्जी को दूर करने के लिए किया जाता है। एलर्जी के कारण जैसे कि पूरे शरीर में खुजली होना, छींके आना, नाक बहना या सर्दी जुकाम, आँखों से पानी आना या आँखों में खुजली होना, खांसी या गले में खराश, इसके अलावा मौसमी एलर्जी, धूल मिट्टी से एलर्जी, इन सब में ये बहुत ही लाभदायक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि घर में जो पालतू जानवर होते हैं उनसे एलर्जी हो जाती है तो पूरे शरीर में खुजली होने लगती है, तो इन सबको भी ठीक करने के लिए ये टैबलेट बहुत ही लाभदायक होता है। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में। तो 1AL Tablet को एक एडल्ट व्यक्ति रात में खाना खाने के बाद एक गोली ले सकते हैं और कभी-कभी इसको सुबह शाम भी दिया जाता है। ये डिपेंड करता है मरीज़ के कंडीशन पे या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार इस टैबलेट को लें। तो फ्रेंड्स, इस टैबलेट को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो आइए जान लेते हैं इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं जैसे कि दस्त लगना, मुंह सूखना, चक्कर आना, जी मचलाना, उल्टी, घबराहट, नींद आना, तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। और इस टैबलेट को लेने के बाद नींद भी आती है, तो इस टैबलेट को खाने के बाद वाहन आज चलाने से बचें। और इस टैबलेट को लेने के बाद अन्य कोई समस्या होती है तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी 1AL Tablet के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।